तो दोस्तो आज मैं बहुत ही मस्त एक साउंड वाली गन बनाने वाला हूँ जो की पानी की जो लोही वाली पाइप होती हम उसकी मदा से बनाएंगे इसके मदा से इसली बड़े आसानी से बन जाती है तो दोस्तो इस तरीके मैंने एक पाइप ले लिया है और मैंने दो सौके लगा लेकिन उससे कोई मतलब नहीं है तो यहां पे आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके की डिजाइन मैंने के उपर से कट के लिए ज कर लिकेशन और अगे जो अपने मार्कर से निसान लगा वो थोड़ा से एक्ष्टा निसान लग옂य था खका ख्टा तो कॉर्ट dedication क्रणा स्रफिस तरङेसे मैं कुंडी से लगया था उसे हमें कटनी करना सिर्फ इस तरिक इस तरी कीजनी वार्व है इसको लगा देना है एक जो टी-sakit इसे लगा देना है और यह जो दर्वाज़ की कंडी है इसे हम इसके अंदर डाल नाप ले लेंगे और यहां पर आप देख शकती है यह अंदर नहीं जा रहा है पूरी तरीके से तो इसको अपने जगह तक पहुचाने के लिए हम इसे थोड़ा सा काट करके छोटा कर देंगे जिससे कि पूरी तरीके से अंदर चला जा और यहां पर आप लोग देख सकते हो यह भी अपनी जगह पर आ गया याने कि पूरी तर कर चुका है आप दोस्तों इस तरीके के हम दो स्प्रिंग ले लेंगे और इन दोनों को हमें आपस में इस तरीके से जोड़ देना है तो दोस्तों आपको स्प्रिंग कहा मिलेगी मैं आप लोग बता दे रहा हूँ जो चाइना वाली जो 75 रुप आले जो गन आती है उसमें 9407168 तुछ मैं इस वीडियो में उससी के मार्ण से वीडियो बना रहा हूं तो यहां पर दोस्तों उस तरीके से मैंने उस्प्रिंग के उपड़ से नाप ले करके चार्ट पेपर को मोल करके इस तरीके के अंदर रहेगा जिससे की spring जो हमारी वह बेंड नहों वन्हा अगर हम बिना उसके लगाएंगे तो इस तरीके से हमने कागज का पाइप बना लिया है और इस पाइप को में इसके पीछे इस तरीके से डाल देंगे तो spring जब भी पीछे जो है की लोड होगी तो अंदर से बे इस पाइप के सीट होती है कई लेयर को हमको आपस में चिपका करके इसे थोड़ा मूटा बना देना है और फिर इस तरीके से गोल सा निसान लगा करके हमें इसे घीस करके कुछ इस तरीके की आकरिती बना लिनी है यहाप आप लोग देख सकते हो उसके बाद ये इतना पतला होना चाहिए कि इस पाइप में ये आसानी से चला जा रहा है और ये आगे पीछे बिल्कुल अच्छे से मूव कर रहा है तो इसको दोस्तों ये जो दर्वाजे की कुंडी हमारी इसको हमें इसके आगे लगा देना है यहाँ पर क्योंकि जो कुंडी हमारी वो काफी ज़्यादा पतली है तो इसे हम थोड़ा सा आगे से मूटा करने के लिए इसे हम लगाएंगे ताकि ये अंदर पाइप के अंदर बहुत ज़्यादा हीले नहीं तो आगे से हमने इसे थोड़ा सा मूटा कर दिया है इसलिए कुंडी के आगे हमने इसे लगा दिया है और इसको लगा देने बाद अब हम इसे वापस से अपनी जगह पर लगा देंगे तो चलो अभी इस कुंडी को मैं वापस से अपनी जगह पर इस तरीके से लगा दे रहा रहा हूं और यह उपर होला है सामने कुला है इसको मैं आपने कर्ण dessert तो चलोबर इसको कर्ण देते हैं कि तो दूस्तों इसको लगा देने बाद यह कुछ ही सरी सहां हमारा रेडे हो चुक इसको मैं आगे इसके उपर चिपका दे रहा हूँ, तो दोस्तों इसको चिपकाने के मक्सद यह है कि यह प्लास्टिक के उपर इस टीन के चदर को चिपकाना जरूरी है, क्योंकि जब भी हम इस गन को चलाएंगे तो वो आगे एक लोहे की चीज लगी होगी, जिसे कि इस पाइप के अंदर यह जा सके, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो, इस लगड़ी गीस करके हमने पतला कर लिया है, तो इस पाइप के अंदर यह जा तो रही है, लगिन पूरी तरीके से अंदर नहीं जा रही है, तो इस वाल्व को हमें खोल लिना है, और अभी आप देख सकते हो, यह इसके अंदर यहाँ पर आ करके रुक रही है, तो आगे के साइट से हमें इसे थोड़ा सा और पतला कर लिए तो चलो अभी मैं इसे भी यहाँ से पतला कर लिए रहा हूँ, और दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, आगे के साइट से हमें इसे थोड़ा स्पतला कर लिया है, आप दोस्तों इसको इस तरीके से हमें इसके अंदर लगा करके यहाँ पर हमें एक निसान लगा देंगे, तो निसान लगाने इस पहले सबसे पहले इसके वाल्व को हमें आगे लगा देना है और उसके बाद इस लकड़ी को हमें इसके अंदर डाल देंगे कुछ इस तरीके से तो यहाँ पर हमने इसे डाल दिया है और इसके बाद हमें इस जगह पे निसान लगा देंगे यहाँ पर तो यहाँ पर दोस्तों हमने निसान लगा दिया है और इस निसान के पास हमें इसे cut कर देना है तो चलो यहाँ पर मैं इसे cut कर दे रहा हूँ और इसको cut कर देने बाद जो यह हमारा nut है जो ind cap है इसके उपर हमें fabric लगा करकर इसे चिपका देना है तो यहाँ पर मैं इसे चिपका दे रहा हूँ और इसका यूज क्या है दोस्तों यह आप लोग को भी आगे समझ में आएगा इसका क्या यूज है तो इसे में मजबूती से चिपका देना है और इसके उपर हमें एक होल कर देना है तो चलो अभी यहाँ पर मैं इसके उपर एक hole कर दे रहा हूँ और दोस्तों इसके उपर hole कर देने बाद यहाँ पर मैंने एक cycle की जो तीली होती है उसे मैंने ले लिया है और इस तीली को हम इसके उपर लगा देंगे उसके बाद 5W quick से इसे हम अच्छे से चिपका देंगे ताकि अपने जहर से निकले नहीं उसके बाद थोड़ा सा तीली आगे छोड़ करके हमें इस तरीके से इसे cutting कर लेना है और दोस्तों इस तरीके जो ring cap होती है दिवाली वाली जो ring cap होती है अब इस गन के आगे उसे लगा देंगे तो सबसे पहले इसको में load कर दिना है पीछे के side में ताकि ये काम में दिक्कत न करे तो इसको हमने पीछे कर दिया है और उसके बाद इस switch को हम आगे इस तरीके से लगा देंगे तो इसको चलो अभी मैं अच्छे से लगा दे रहा हूँ और इसको अच्छे से लगा देने बाद आगे जो ये वाला हमारा इसा है इसमें हम इस रिंग कैप को इसके उपर इस तरीके से लगा देंगे और उसके बाद अब हम इस अब यह गन जो है वह हमारे चलने के लिए रेडी हो चुकी है तो चलो अब मैं इसे आप लोग को चला के भी दिखा दे रहा हूँ किस तरीके से लाना है सिर्फ इस तरीके से में जो हमने पीछे लोट किया हुआ है उसे हम अंगूठे से गिसका दे देखने से पता चलिया कि खतरनाक गन नहीं है किसी तरीके नुकसान नहीं पहुचाते यह सिर्फ साउंड गन है जिसे लिए दिवाली में यूज कर सकते है यहां पर आप लोग देख सकते हैं अगर यह खतरनाक गन होती तो मेरी हाथ को छेद कर देती लेकिन नहीं किया है इसका मतलब यह सिर्फ साउंड गन है इससे कोई भी खतरा नहीं है इससे आराम से कोई भी यूज कर सकता है क्यों मनोरंजन के लिए बनाए गई है अजय कोई आराम से कोई जाए बनाए खतरा नहीं है इससे कोई भी खतरा नहीं पर गई है